Hello friends, welcome back to my channel Divya pregnancy help. I hope आप सब बहुत अच्छे से होंगे और आपकी गर्भ अवस्था भी बहुत अच्छे से चल रही होगी। आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा स्पेशल वीडियो है क्योंकि आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि प्रेगनेंसी के दौरान कमर में और पेट में कौन से ऐसे बदलाव आते हैं जिन्हें देखकर आप आइडिया अनुमान लगा सकते हैं होने वाली संतान एक लड़का है या एक लड़की है। देखिए, ये जो मैं आपसे symptoms शेयर कर रही हूँ ना, काफ़ी टाइम से चली आ रही हैं और जो घर के बड़े बुजुर्ग हैं ना, वो कमर को ही देखकर महिला की आइडिया लगा लेती थी कि होने वाली संतान क्या होगी। तो उन्हीं के ये आइडिया हैं। अगर आपके साथ सटीक हो जाते हैं वेल एंड गुड है, क्योंकि सबकी बॉडी, सबकी प्रेगनेंसी, सबके हार्मोन्स अलग होते हैं, तो सबके symptoms भी अलग होते हैं। बट मैं जो अपने सिम्टम आपके साथ शेयर कर रही हूँ, बहुत सारी महिलाओं के साथ ये सटीक हुए हैं और उनको Baby boy हुआ है। तो कौन से वो सिम्टम है? देखिए, जैसे गर्भावस्था आप कंसीव करते हैं ना, बॉडी में बहुत सारे बदलाव आते हैं। कई महिलाएं देखा होगा बहुत ज़्यादा गोलू मोलू हो जाती है प्रेगनेंसी में, कई महिलाएं ज़्यादा गोलू मोलू नहीं होती हैं, खाली उनके पेट का ही वेट होता है। पेट का वेट इन the sense कि सबका, देखिए गर्भावस्था में वेट तो गेन सबका ही होता है, किसी का बहुत ज़्यादा हो जाता है, किसी का नॉर्मल रहता है। तो ज़्यादा होना और नॉर्मल रहना, इनमें क्या डिफरेंस है पहले मैं बताती हूँ। देखिए, कई महिलाओं को गर्भावस्था लगते ही ना बहुत जल्दी से उन्हें शुगर या थायराइड हो जाता है। थायराइड होने के मारे क्या होता है, पूरी बॉडी में बहुत ज़्यादा वेट गेन हो जाता है। शुगर होने के कारण बहुत ज़्यादा बॉडी में वेट गेन, मोटापा दिखना शुरू हो जाता है। जैसे पहले से आप ज़्यादा हाथ पैर आपके मोटे हो गए हो, गोलू मोलू हो गए हो, बहुत ज़्यादा ओवर वेट हो गया वो, और डॉक्टर भी आपको बोलता है कि आपका सी सेक्शन करना पड़ेगा क्योंकि ओवर वेट में डॉक्टर सी सेक्शन करता है, नॉर्मल डिलीवरी नहीं होती है। तो ये सब देखकर आप खुद ही आप अनुमान लगा सकते हो कि आपकी बॉडी ये इस तरीके की है या फिर आपकी बॉडी नॉर्मल तरीके की है। जैसे गर्भावस्था में वेट गेन सिर्फ पेट का ही है, बॉडी आपकी वैसी है जैसी गर्भावस्था से पहले थी, ठीक है। तो अब कमर को देख के कैसे आइडिया लग सकता है कि होने वाली संतान लड़का है या लड़की। गर्भावस्था में बहुत सारे बदलावों में से कमर का बदलाव होता है कि आपकी कमर बहुत ज़्यादा पहले से बाहर की ओर आ गई है, बहुत ज़्यादा वो फैल गई है, यानी कि चौड़ी हो गई है। चौड़ी इन the sense कि उसमें बहुत ज़्यादा वेट गेन हो रहा है बॉडी में। और ऐसा बोला जाता है अगर बॉडी में वेट गेन ज़्यादा हो जाता है गर्भ अवस्था में, हाथ पैर गोलू मोलू हो जाते हैं, पहले से आप मोटापा आपको ज़्यादा फील होता है, तो ये संकेत लड़की होने के होते हैं। जी हाँ, पेट का कम दिखना और बॉडी में वेट का ज़्यादा दिखना, ये लड़की होने के संकेत होते हैं, ठीक है। अगर आप लड़की की चाह रखते हैं तब भी आप अनुमान लगा सकते हैं कि आपका वेट गेन कितना है, पूरी बॉडी में है कि सिर्फ पेट का ही आकार बाहर है, ठीक है। अब बात करते हैं पेट की शेप को देखकर कैसे अनुमान लगा सकते हैं कि लड़की है या लड़का। कहा जाता है अगर पेट आपका बहुत ज़्यादा बाहर की ओर है, फुटबॉल की शेप में है, तो होने वाली संतान लड़की होती है। अगर आपका पेट नीचे की ओर झुका होता है, ओवल आकार में होता है, तो होने वाली संतान Baby boy होता है।
देखिए, जब लड़का पेट में पल रहा होता है ना तो माँ को बहुत ज़्यादा वेट गेन नहीं होता, खाली पेट का ही भार होता है। कमर, हाथ पैर आपके वैसे ही होते हैं जैसे गर्भावस्था के दौरान होते हैं, कोई फ़र्क नहीं आता है। थोड़ा बहुत फ़र्क आता है बट ज़्यादा नहीं आता है। लड़की के टाइम पे बॉडी बहुत ज़्यादा वेट गेन करती है, शरीर फूला फूला लगता है, हाथ पैर भी मोटे हो जाते हैं और कमर भी भारी दिखना शुरू हो जाती है। तो अगर ऐसा कुछ सिम्टम देख रहे हो तो ये लड़की होने के ज़्यादा संकेत माने गए हैं। बाकी ऐसा ज़रूरी नहीं है कि सबके साथ ऐसा हो और सबके साथ ही ये आ, मतलब सटीक हो लक्षण, क्योंकि देखिए कई बार ना थायराइड करके भी ये प्रॉब्लम हो जाती है, शुगर करके भी प्रॉब्लम हो जाती है। आज आजकल तो वैसे भी गर्भावस्था में बहुत सारी प्रॉब्लम बढ़ चुकी है महिलाओं के साथ कि किसी को बहुत ज़्यादा बैक पेन रहता है, किसी को पेट में पेन रहता है। तो सबकी डिफरेंट डिफरेंट स्टोरी है गर्भावस्था की, सबकी डिफरेंट डिफरेंट सिम्टम होते हैं। बट ये मेरे सिम्टम है कि मेरी गर्भावस्था में बहुत ज़्यादा बॉडी में वेट गेन नहीं हुआ, मैं पतली थी और पतली ही थी, आ, मतलब बॉडी मेरी वैसे ही थी, खाली पेट का ही बाहर था, कोई और मेरी बॉडी में मोटापा नहीं आया दोनों ही प्रेगनेंसी में। और ये लक्षण मेरे साथ हंड्रेड परसेंट सटीक थे, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं आपके साथ शेयर करूं। बाकी इस वीडियो को ना किसी गलत धारणा से मत लीजिएगा कि मैं लड़का या लड़की में भेदभाव सिखा रही हूँ। सिर्फ इस वीडियो को बनाने का पर्पज़ मेरा उन महिलाओं के लिए जिन्हें बहुत ज़्यादा गर्भावस्था में क्रेविंग होती है जानने की कि मेरे क्या होगा, लड़का या लड़की, उनकी क्रेविंग को मैं कुछ कम करना चाहती हूँ ताकि उनका जो माइंड है किसी गलत आ, मतलब तरीके से ज़्यादा दिमाग में कोई बातें ना आए, सिर्फ इसलिए ये वीडियो शेयर कर रही हूँ। देखिए, प्रेगनेंसी जर्नी में ना बहुत सारे बदलाव होते हैं, लड़की के टाइम पर भी, लड़के के टाइम पर भी। कई बार एकदम से टेस्ट चेंज हो जाता है, कई बार एकदम से खट्टा खाने का मन करता है, कई बार मीठा खाने का मन कर जाता है, कई बार बहुत ज़्यादा नींद आती है, कई बार बहुत ज़्यादा नींद नहीं आती, कई बार बहुत बॉडी आलस फील करती है, कई बार एक्टिव फील करती है। तो ये सब डिपेंड करता है हमारे हार्मोन्स पे, क्योंकि बॉडी में बहुत सारे हार्मोन्स चेंज हो रहे होते हैं और जैसे हार्मोन्स चेंज हो रहे होते हैं वैसे हमारे रहने का सहने का तरीका भी चेंज हो रहा होता है। तो इन्हीं सब आइडियो को देखकर घर के जो बड़े बुजुर्ग थे पहले के टाइम पे, वो अनुमान लगा लेते थे कि होने वाली संतान क्या होगी, लड़की या लड़का। अब बहुत सारे आपने देखा होगा आ, मतलब घर में मम्मास को कि वो आइडिया लगाते हैं पैरों में इतने बदलाव देकर। अगर पैरों में ऐसा बोला जाता है गर्भावस्था में पैरों में स्वेलिंग आना, पैरों में भारीपन महसूस होना कि बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा स्वेलिंग आ गई है, पहले से पैर मोटे हो गए हों, तो उन महिलाओं को बोला जाता है बेबी गर्ल होती है। वहीं पैर आपके वैसे ही हैं बट बहुत ज़्यादा एड़ियाँ फट रही हैं या बहुत ज़्यादा आपके पैर की नस चढ़ रही है, तो बोला जाता है होने वाली संतान बेबी बॉय होता है। तो मेरे साथ भी ये केस में ये लक्षण बिल्कुल सटीक था कि मेरे पैरों में स्वेलिंग नहीं आई बट मेरे पैरों की एड़ियाँ बहुत फट गई थी और स्किन ना बहुत ज़्यादा ड्राई हो गई थी, गर्मी में भी इवन स्किन ड्राई रहती थी। तो अगर ऐसा कुछ सिम्टम भी आपके साथ देखने को मिलता है तब भी आप अनुमान लगा सकते हैं होने वाली संतान क्या होगा, लड़का या लड़की। वैसे देखिए आज की डेट में लड़का या लड़की कुछ भी हो, बस बेबी का हेल्दी होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हेल्थ is a wealth. चाहे लड़का हो या लड़की, उसकी अच्छी education दे, उसको अच्छे संस्कार दें, वही सबसे बड़ा माँ बाप का फ़र्ज़ होता है, ठीक है ना। आज की डेट में लड़की हर वो काम कर सकती है जो कि लड़का कर सकता है, बट मेरी कई ऐसी बहनें जिनकी ऑलरेडी दो बेटियां हैं और एक बेटे की चाह में प्रेगनेंसी को कंसीव करती हैं और एक बेटे की चाह रखती हैं, क्योंकि हर किसी को होता है कि बहन को भाई मिले और भाई को बहन, हमारी फैमिली कंप्लीट हो।
बट बाकी होना तो वही है जो भगवान ने किस्मत में हमारे लिखा हो। हम तो सिर्फ अनुमान लगा सकते हैं, बाकी नौ महीने के बाद क्या होगा वो आपको पता लगेगा, क्योंकि ये गॉड गिफ्ट होता है जो कि आप आफ्टर डिलीवरी आपको पता लगेगा कि क्या हुआ, ठीक है ना। तो इस वीडियो को बिल्कुल इंजॉय ले लीजिए, किसी गलत धारणा से वीडियो को मत देखिएगा। आपने देखा होगा बहुत सारे बहुत सारे मतलब ऐसे वो रीति रिवाज करे जाते हैं कि पेट को नापा जाता है गर्भ अवस्था में, खासकर जब रस्म की जाती है सातवें महीने में गोद भराई की। कहते हैं कि अगर पेट बहुत ज़्यादा मतलब चौड़ा होता है, बहुत ज़्यादा, आपने देखा होगा बहुत जगह ये रस्म होती है, हमारे यहाँ पर भी होती है कि पेट को नापा जाता है। अगर पेट बहुत ज़्यादा आपका चौड़ा है, फैला हुआ है तो बेबी गर्ल के सिम्टम होते हैं, बट पेट कम चौड़ा होता है, कम निकला होता है तो बेबी बॉय के ये सिम्टम होते हैं। बाकी डिपेंड करता है आपकी डाइट पर, साइंटिफिक आधार डिपेंड करता है आपकी डाइट पर। अगर आपका डाइट प्लान अच्छा है ना तो बेबी हेल्दी होगा, चाहे वो लड़की हो या लड़का हो। बट आपका डाइट प्लान अच्छा नहीं है, खाना ठीक से डाइजेस्ट नहीं हो रहा है, वॉमिटिंग की बहुत प्रॉब्लम है, तो बेबी कमज़ोर होगा, क्योंकि आपको अच्छे से न्यूट्रिशन बेबी को नहीं मिल रहे हैं, क्योंकि आप जो खा रहे हो वो तो सारा वॉमिटिंग के थ्रू निकल रहा है, कुछ आपको डाइजेस्ट नहीं हो रहा है, ठीक है ना। इस करके आपका बेबी भी थोड़ा सा वीक होगा। तो बेबी को हेल्दी रखने के लिए, अपने आप को हेल्दी रखने के लिए अच्छी डाइट लें, भरपूर मात्रा में दस से बारह गिलास पानी पिएं, चाहे गर्मी हो या सर्दी हो, क्योंकि जितनी बॉडी आपकी हाइड्रेट रहेगी उतना आप एक्टिव रहोगे, एक्टिव रहोगे तो आपकी नॉर्मल डिलीवरी के स्कोप बढ़ जाएंगे, ठीक है ना। बहुत सारी महिलाएं पूछती हैं कि मैम सर्दियों में हम पानी इतना नहीं पीना चाहते, पानी पीने का मन नहीं करता। तो चाहे पानी पीने का मन करे या ना करे, बट फिर भी आपने पानी दस से बारह गिलास पीना है, क्योंकि बॉडी हाइड्रेट रहेगी। और अगर डिहाइड्रेशन हुई तो नॉर्मल डिलीवरी में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ सकती है, क्योंकि अब सर्दियाँ हैं, सर्दियों में प्यास कम लगती है तो महिलाएँ पानी पीना भूल जाती हैं। तो आपने ऐसा नहीं करना है, अपने पास बॉटल ज़रूर रखनी है, दिन से दिन में दस से बारह गिलास पानी का सेवन करना है। इससे आप एक्टिव रहोगे, बच्चे को भी एनर्जी मिलती रहेगी और बच्चा भी आपका हेल्दी रहेगा। तो I hope आप अच्छे से समझ गए मैंने क्या समझाने की कोशिश की। चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। साल का अंतिम सूर्य चंद्र ग्रहण लगने वाला है, उसकी अपडेट ज़रूर मिलेगी, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको जल्दी से पता लगे। बाय।